ओके बेटा, तो जेनेटिक्स यूनिट का क्वेश्चन पेपर है आपके सामने, मैं इसका डिस्कशन देख लो। ये क्वेश्चन पेपर में आपके सामने नब्बे क्वेश्चंस हैं हर बार की तरह, और देखिए मैं एक एक करके सारे क्वेश्चन आपको डिस्क्राइब करता हूँ। How many phenotype are possible for A B O blood group? Direct question है, कितने तरीके का ब्लड ग्रुप होता है आपको मालूम है। एक ए होता है, एक बी होता है, एक ए बी होता है और एक ओ होता है। तो टोटल हमारे पास चार फिनोटाइप हैं। तो इसका आंसर आप फोर लगाइए और आगे बढ़िए। अगला क्वेश्चन आएगा, a D N A strand with the sequence A D N A strand with the sequence A A C G T A A C G is transcribed. What is the sequence of the m R N A molecule is synthesized? अगर कभी भी ऐसे क्वेश्चन आए और उसमें जो डी एन ए का सीक्वेंस दिया गया हो और उसकी कोई पोलैरिटी ना दी गई हो, ना फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम, ना three prime to five prime, तो अगर कुछ भी ना दिया गया हो तो ऐसे स्ट्रैंड को हमेशा आप टेम्पलेट मानेंगे और टेम्पलेट मान करके इसका कोडिंग स्ट्रैंड बनाने की कोशिश करेंगे। A will pair with T, A will pair with T, C will pair with G, G will pair with C, फिर T with player pair with A, फिर it is T T, फिर जी एंड सी। तो ये आपका कोडिंग स्ट्रैंड होता है और आर एन ए और कोडिंग स्ट्रैंड एकदम एक जैसे होते हैं, एक्सेप्ट जहां जहां थाइमिन हो वहां वहां यूरेसिल कर दो। तो अब आर एन ए बनाना है तो जहां जहां थाइमिन है वहां वहां यूरेसिल कर दीजिए, बाकी बाकी आपको वही मिलेगा। तो it is U U G C A U U G C, U U J C A U U G C, second option हो जाएगा और इस तरीके से आप आगे बढ़ जाएंगे। अगला क्वेश्चन आएगा, Darwin finches and Australian marsupials are example of. आपको मालूम है डार्विन फिंचेस जो थी ये एडाप्टिव रेडिएशन का कन्वर्जेंट डाइवर्जेंट एडाप्शन होते हैं, एडाप्टेशन होते हैं, उस तरीके की रेडिएशन का एग्जाम्पल थे। तो आप इसका आंसर एडाप्टिव रेडिएशन करिए। थर्ड क्वेश्चन का ऑप्शन, सॉरी तीसरे का ऑप्शन थर्ड ही होगा। आगे बढ़ जाइए। चौथा क्वेश्चन आएगा, choose an answer which give the correct combination of the alphabet of the two columns. याद रखना है आपको, U U U it is phenylalanine. ये बेटा हम लोगों ने पढ़ा था जब मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस, तो वहां पर जेनेटिक कोड पढ़े थे, तो हर जेनेटिक कोड के अपने कुछ अमीनो एसिड होते हैं, उनको लेकर के कुछ एग्जाम्पल हैं। सब नहीं याद कर सकते तो कुछ याद कर लीजिए। फेनाइल एलानिन, इसके बाद C C C it is proline, okay. इसके बाद A A A it is lysine, Okay, इसके बाद G G G, it is glycine. तो इस तरीके से आपने इसका कॉम्बिनेशन देख लिया। A is T, B is S, C is R, D is Q and that option, third option will be the correct option. इस तरीके से तीसरा ऑप्शन सही हो गया। आगे बढ़ जाइए, इसको एक बार और देख जरूर लीजिएगा ताकि आपका कहीं कोई गड़बड़ हो रहा हो। अगर कुछ गड़बड़ हो तो let me know, मुझे बताइएगा, क्योंकि बेटा ये लर्न करना पड़ता है आपको, और लर्न करने के लिए जेनेटिक कोड में इनका एक एग्जाम्पल दिया हुआ है। The ratio of methane ammonia, methane ammonia and hydrogen, याद रखना methane C H three, ammonia that is N H three, sorry C H four, N H three और एच टू, इनका रेशियो टू वन टू था जो उन्होंने स्पार्क डिस्चार्ज अपरेटस में लिया गया। तो आप वन टू वन that मैंने कभी दोबारा पहले पढ़ाया होगा, that is wrong. इसका सही ऑप्शन है two is to one is to two, please इसे करेक्ट कर लीजिएगा। So option will be the second option, पांचवें का दूसरा ऑप्शन सही होगा। आगे बढ़ जाइए, पांचवें के बाद छठा क्वेश्चन आएगा, in beta chain of haemoglobin क्या होगा जब सिकल सेल अनीमिया हो जाएगा। तो पूरा क्वेश्चन को आप अगर सही ढंग से देखें तो ये क्वेश्चन पूरा नहीं है। इस क्वेश्चन में एक शब्द और जुड़ना चाहिए, that is known as sickle cell anaemia. तो अगर आप सिकल सेल अनीमिया में देखें तो छठी पोजीशन में पहले जी ए जी हुआ करता था। जब तक जी ए जी हुआ करता था वहां पर ग्लूटामिक एसिड नाम का अमीनो एसिड था, लेकिन ये G A G will convert into G U G और इस वजह से वैलिन नाम का अमीनो एसिड वहां पर पहुंच गया। एंड that's why हमारी चेन की क्वालिटी क्वालिटी बदल गई, और क्वालिटी बदल गई तो बेटा बीटा चेन की क्वालिटी बदल जाने की वजह से हमें एक बीमारी हुई सिकल सेल अनीमिया। तो बोलते हैं G A G is change into G U G. First option होगा छठे का। आगे बढ़ जाइए, छठा क्वेश्चन के बाद आपके सामने सातवां क्वेश्चन आता है। बोलते हैं कि F two generation Mendelian cross so that both genotypic and phenotypic ratio are the same. आप लोगों ने आप लोगों ने एक इनकम्प्लीट डोमिनेंस का क्वेश्चन पढ़ा होगा या फिर मैंने कभी पढ़ाया होगा, मेरा विलेज जलापा या फिर इसी तरीके का एक और प्लांट है, उसमें क्या होता है, हम अगर रेड फ्लावर का प्लांट व्हाइट के साथ क्रॉस कराएं तो एफ वन में केवल बेटा पिंक आते हैं, ना रेड आते हैं ना व्हाइट आते हैं, ना रेड ना व्हाइट, ओनली पिंक। और जब पिंक का क्रॉस करा दें पिंक के साथ तो हमारे पास रेड भी आता है, पिंक भी आता है और व्हाइट भी आता है। याद रखना रेड आता है वन, पिंक आता है टू और व्हाइट आता है वन। फिनोटिपिक का मतलब होता है बाहर से कैसा दिख रहा, तो हमारे बाहर से दिखने वाले फ्लावर हैं red, pink and white, the ratio is one is to two is to one. जबकि जीनोटिपिक रेशियो में capital R capital R capital R small r small r small r, it is one, it is two is to one, यानी कि one is to two is to one phenotypic भी है और जीनोटिपिक भी है। तो याद रखना मोनो हाइब्रिड क्रॉस With incomplete dominance इसका आंसर होगा। सातवें का आंसर चौथा होगा। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, आठवां क्वेश्चन हो जाएगा, और आठवें क्वेश्चन से फीमेल is haemophilic definitely. याद रखना हीमोफीलिया का जो जीन होता है वो एक्स क्रोमोसोम में पाया जाता है। अब फीमेल अगर एक्स एक्स है और मेल एक्स वाई है, और हम चाहते हैं इससे पैदा होने वाली सारी फीमेल सारी फीमेल डिसीज्ड हो, ये तभी पॉसिबल है जब उसकी मम्मी डिसीज्ड होगी और पापा भी डिसीज्ड होंगे। क्यों? क्योंकि मम्मी से वो कोई भी एक्स क्रोमोसोम ले वो डिसीज वाला आना चाहिए, और पापा से तो हमेशा एक्स क्रोमोसोम ही आएगा, तभी लड़की हो सकती है। तो मम्मी भी डिसीज्ड हो और पापा भी डिसीज्ड हो, तभी ऐसी कंडीशन हो सकती है कि बेटा सारी लड़कियां डिसीज्ड हों। तो याद रखना both mother and father affected होने चाहिए, तभी फीमेल जो पैदा होंगी वो अफेक्टेड होंगी। अदरवाइज एक्स क्रोमोसोम से होने वाली जितनी भी डिसीज हैं ये क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस पैदा करती हैं। अब ये क्रिस क्रॉस इनहेरिटेंस क्या है, जरा ध्यान से देखिए। अगर मम्मी नॉर्मल होती है, मम्मी नॉर्मल है और फादर डिसीज्ड होते, देखिए जरा फादर डिसीज्ड होते तो अब ये एक्स क्रोमोसोम कहां जाता? क्योंकि बेटा यहां से आने वाले क्रोमोसोम तो बेटा मदर से आएंगे और इधर से एक्स भी आ सकता है। अगर एक्स आया तो फीमेल कैरियर होगा और अगर इधर से वाई आया तो मेल नॉर्मल होगा। यानी मेल डिसीज था लेकिन डिसीज मेल में नहीं गई, कैरियर कंडीशन फीमेल में गई। जरा उल्टा देखो, अगर फीमेल कैरियर होती और मेल नॉर्मल होता तो ये एक्स क्रोमोसोम इस वाई क्रोमोसोम के साथ आकर के मेल को डिसीज कर देता। तो माँ अगर बीमार है तो बच्चे बीमार होने लगते, बेटे बीमार होने लगते, बेटियां नहीं। तो माँ डिफरेंट सेक्स में क्रिस क्रॉस यानी फीमेल टू मेल ये क्रॉस आगे बढ़ता है। तो आपको मालूम होना चाहिए अगर बेटा एक्स क्रोमोसोम है वो लड़कों में ज्यादा पाए, लड़कों वो एक्स क्रोमोसोम की डिसीज लड़कों में ज्यादा पाई जाएगी। तो याद रखना अगर लड़कियों में वो डिसीज चाहिए तो मम्मी को भी बीमार होना पड़ेगा, पापा को भी बीमार होना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन हो जाएगा, आठवें के बाद नवा क्वेश्चन आएगा सिकल सेल अनीमिया, आपको याद रखना पड़ेगा, it is autosomal recessive disease. नवा क्वेश्चन का आंसर ऑटोसोमल रेसेसिव डिसीज होना चाहिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन आ जाएगा नवे के बाद आपके पास दसवां क्वेश्चन है, A B O blood group system in human are the example of. याद रखना ए बी ओ में दो चीजों के एग्जाम्पल हैं, एक तो इसमें आई ए, आई बी और स्मॉल आई नाम की तीन एलील पाई जाती हैं, तो ये मल्टीपल एलीलिज्म का एग्जाम्पल है, यानी कई एलील होना, दो से ज्यादा एलील होना, it is multiple allelism. तो A B O blood group is example of multiple allelism.
लेकिन अगर ये दोनों एलील एक्सप्रेस हो जाएं, जैसे आई ए आई बी दोनों एक्सप्रेस हो गई तो ब्लड ग्रुप ए बी बनेगा। तो याद रखना यहाँ आई ए भी एक्सप्रेस हो गई, आई बी भी एक्सप्रेस हो गई, तो ए बी ब्लड ग्रुप बना। और जनरली किसी भी एलील ग्रुप में अगर डिफरेंट एलील्स हैं तो उनमें से कोई एक एक्सप्रेस होती है, तो इसे बोलते हैं डोमिनेंस। लेकिन यहाँ दोनों एक्सप्रेस हो रही हैं and that's why it is the example of codominance. बाकी मैंने आपको पढ़ा रखा है, आपको मालूम होना चाहिए। तो याद रखना ये को डोमिनेंस का एग्जाम्पल हो सकता है और मल्टीपल एलीलिज्म का भी एग्जाम्पल हो सकता है अगर A B O blood group system से कोई क्वेश्चन पूछा जाए तो, जिनमें से A B blood group is example of codominance, not the O. In Meselson and Stahl experiment, E. coli was grown into a medium containing N H four C L और हैवी नाइट्रोजन था, ये रेडियो एक्टिव नहीं था। N fifteen it was a heavy nitrogen, और इसी हैवी नाइट्रोजन में हमने अपने बैक्टीरिया ई कोलाई को ग्रो कराने के बाद ये प्रूव किया था कि D N A replication is semi conservative, और ये प्रूव किया था मेसेल्सन एंड स्टॉल ने। आगे बढ़ जाइए, बारहवां क्वेश्चन आ गया जिसमें हमें क्वेश्चन देखना है genotype of parent blood group which can not be produce the same blood group type in genotype of their offspring. Question simple सा है कि हमें ऐसे ब्लड ग्रुप पता लगाने हैं जो पेरेंट्स में हो। किसमें हो? पेरेंट्स में, लेकिन वो अपना ब्लड ग्रुप बच्चों को ना दे। जैसे आप एक ओ ब्लड ग्रुप का मदर या फादर ले लीजिए और एक ए बी ब्लड ग्रुप का मदर या फादर ले लीजिए, कोई भी एक लीजिए। चलिए हम लोग ये फादर ले लेते हैं, ये मदर ले लेते हैं। अब ओ ब्लड ग्रुप का अगर हुआ तो ये small I small I genotype रखेगा और ये आई ए आई बी वाला जीनोटाइप रखेगा। तो एक मद, एक मेल हो गया, एक फीमेल हो गया। अब इधर से सारे गैमीट जो बनेंगे, क्योंकि ये होमोजाइगस है तो स्मॉल I वाले बनेंगे, और इधर से दो गैमीट बनेंगे, एक बनेगा आई ए और एक बनेगा आई बी। अब इन गैमीट का आपस में होगा बेटा फ्यूजन। जब फ्यूजन होगा तो आई ए के साथ स्मॉल आई आएगी और आई बी के साथ भी स्मॉल आई आएगी। अब आप ध्यान से देखिए, ये ब्लड ग्रुप ए है और ये ब्लड ग्रुप बी है। मम्मी पापा का ब्लड ग्रुप में ब्लड ग्रुप ए ओ था और ए बी था, तो ना तो बच्चों में किसी को ओ मिला, ना तो बच्चों में किसी को ए बी मिला, या तो ए मिला या तो बी मिला। तो अगर मदर और फादर के ब्लड ग्रुप हो आई ए आई बी वाले और स्मॉल I small आई वाले, तो याद रखना बच्चों में वो कभी भी ए, ए ओ और ए बी के रूप में एक्सप्रेस नहीं होंगे। So answer of twelfth question will be third. आगे बढ़ जाइए, अगला क्वेश्चन आएगा थर्टीन। टेस्मेनियन वुल्फ, ये इवोल्यूशन का क्वेश्चन है। टेस्मेनियन वुल्फ एंड मार्सुपियल, ओहो क्वेश्चन में देखो मिसप्रिंट है।
Marsupial wolf is a placental mammal, this shows, ये कन्वर्जेंट इवोल्यूशन है। What is convergent evolution? याद रखना, एक जगह पर एक जगह पर रहने वाले, एक हैबिटेट पर रहने वाले डिफरेंट टाइप के ऑर्गेनिज्म, डिफरेंट टाइप के ऑर्गेनिज्म जो होते हैं वो एक जैसे ही एडाप्टेशन कर लेते हैं। टेस्मेनियन वुल्फ के पास भी बेटा पेट में पॉकेट है, मार्सुपियल वुल्फ के पास भी पेट में पॉकेट है, दोनों वुल्फ डिफरेंट है लेकिन एक ही जगह हैबिटेट में रह रही हैं, तो एक जैसे एडाप्टेशन कर गई, यानी दो अलग अलग लोग एक जैसा एडाप्टेशन कर रहे हैं। एनालॉगी हो रही है इनमें, होमोलॉगी नहीं हो रही, एनालॉगी हो रही है, and that is known as convergent evolution. तो थर्टीन का फर्स्ट ऑप्शन लगाइए और आगे बढ़ जाइए। आगे बढ़ने के बाद फोर्टीन क्वेश्चन आएगा, which is not true about the origin of life. Life के लिए क्या ठीक नहीं है? Universe twenty billion year old, ये सही है। बिग बैंग हाइपोथेसिस तभी इतनी पुरानी मानी जाती है कि बिग बैंग जो हुआ था वो ट्वेंटी बिलियन ईयर ओल्ड था। गैलेक्सीज कंटेन स्टार क्लाउड, ये भी सही है। Big bang hypothesis explain the origin of earth, no, it explain the origin of universe. ये यूनिवर्स के ओरिजिन को एक्सप्लेन करता है। Earth was formed four point five billion year back, ये बात सही है। तो याद रखना इसमें कौन ट्रू नहीं है, तो ये वाला ऑप्शन ट्रू नहीं है, तो answer will be the third, big bang hypothesis explain the origin of earth. अगला क्वेश्चन आया पंद्रह, पंद्रहवां क्वेश्चन आप देखिए और बताइए, first evidence of ceremonial burial. Ceremonial burial का मतलब है ये लोग अपने मरे हुए लोगों का बरियल करते थे, यानी उन्हें गाड़ते थे, क्रीमेशन करते थे, अंतिम संस्कार करते थे। तो बोला गया कि अंतिम संस्कार करने वाला ह्यूमन कौन था जो सबसे पहले अपने लोगों का और अंतिम संस्कार करता था? क्योंकि बेटा खुदाई के दौरान बहुत जगह पर लोगों की कब्रें मिली जो उतनी पुरानी थी जितना निएंडरथल पुराना है। इसलिए पंद्रहवें क्वेश्चन का आंसर बेटा निएंडरथल है। और निएंडरथल की गुफाओं में और उनके आसपास बेटा ये बात पता चली कि ये लोग अपने लोगों को को के अंतिम संस्कार करते थे। ओके, यानी सभ्यताएं इनमें चालू हो चुकी थी निएंडरथल में। ये अगला क्वेश्चन है, the main reason for successful of Mendel. Mendel इतने सक्सेस क्यों थे? क्योंकि मेंडल ने सात करेक्टर का सात करेक्टर की स्टडीज की पी में, सेवन करेक्टर, लेकिन सातों करेक्टर एक साथ कभी नहीं पढ़े। इन्होंने एक एक करेक्टर स्टडी ऑफ नहीं, study one character at one time, एक करेक्टर को एक समय पर पढ़ा। तो जिस समय उन्होंने हाइट पढ़ा उस समय केवल हाइट पढ़ा, ज्यादा से ज्यादा दो करेक्टर पढ़े, दो से ज्यादा करेक्टर को एक साथ इन्होंने नहीं पढ़ा, इसलिए इनके डाटा बेटर आए और उनकी उनको उन्होंने काउंट करके बेहतर तरीके से लिखा। तो सोलहवें क्वेश्चन का आंसर सेकंड है। आगे बढ़ जाइए, सत्रहवां क्वेश्चन आया, what type of gamete will form by genotype capital R small r capital Y capital Y, capital R small r capital Y small y। सबसे पहले तो यहाँ पर दो बेटा हाइब्रिड हैं, एक कैपिटल आर स्मॉल are भी हाइब्रिड है, कैपिटल वाई स्मॉल वाई भी हाइब्रिड है, और number of gamete is two to the power n, where n is hybrid condition. कितनी हाइब्रिड कंडीशन है, तो एक ये हाइब्रिड और एक ये hybrid, two to the power two that is four, four type of gamete बनेंगे। ये तो पहली बात याद कर लीजिए। अब ये कौन कौन से गैमेट होंगे, एक बार कैपिटल आर कैपिटल वाई साथ में आएंगे, एक बार कैपिटल आर स्मॉल वाई साथ में आएंगे, एक बार स्मॉल आर कैपिटल वाई साथ में आएंगे और एक बार स्मॉल आर स्मॉल वाई साथ में आएंगे, और ये चार तरीके के गैमेट होंगे ड्यू टू इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। अगर इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट हो तो ये चार प्रकार के गैमेट आपके सामने होंगे, capital R capital Y capital R small y small r capital Y small r small y, यही चार गैमीट हैं। तो सत्रहवें का क्वेश्चन, सत्रहवें क्वेश्चन का आंसर नंबर फर्स्ट हो जाएगा। आगे बढ़ जाइए, अठारहवां क्वेश्चन आएगा, agriculture by human came around, ये आपको लर्न करना पड़ेगा। टेन थाउजेंड ईयर बैक ऐसा आपकी बुक्स में लिखा हुआ है, तो फिलहाल तो यही आंसर सही है। बिफोर क्राइस्ट था, आठ से दस हजार साल बिफोर क्राइस्ट था। ये क्वेश्चन बिफोर क्राइस्ट में जाना चाहिए, ईयर बैक की बजाय बिफोर क्राइस्ट में जाना चाहिए, ठीक है, ओके। अठारहवें के बाद true about the phenylketonuria. Phenylketonuria के बारे में क्या होता है? क्या फेनाइल कीटोन्यूरिया में मेंटल रिटार्डेशन होता है? होता है। क्या phenylalanine and phenyl pyruvic acid का बेटा डिपोजिशन होता है? Yes, it is autosomal recessive disease, yes. इसमें ऑल ऑफ the सभी का सभी सही ऑप्शन है। तो उन्नीसवां क्वेश्चन एकदम करेक्ट है। ये एक प्लियोट्रॉपी का एग्जाम्पल है जिसमें एक जीन मैनी करेक्टर को कंट्रोल कर रही है। Phenylketonuria is example of pleiotropy, ये भी याद रखना। प्लियोट्रॉपी क्या होता है? Where one gene control many character, बहुत सारे करेक्टर को कंट्रोल करता है, ऐसे कंडीशन को हम लोग प्लियोट्रॉपी बोलते हैं। उन्नीसवें क्वेश्चन के बाद हमारे पास बीसवां क्वेश्चन आया। जरा बीसवें क्वेश्चन को ध्यान दो। D N A is a genetic material because of, याद रखना किसी को भी जेनेटिक जेनेटिक मटेरियल बनना है तो चार प्रॉपर्टी होनी चाहिए। R S M factor, यानी जेनेटिक मटेरियल को रेप्लिकेशन करना आना चाहिए, पहला पॉइंट। दूसरा, उसमें स्टेबिलिटी होनी चाहिए, वो स्टेबल होना चाहिए, दूसरा पॉइंट। तीसरा, उसमें म्यूटेशंस हो सकते हों या स्लो चेंजेस होने चाहिए, तीसरा पॉइंट। और चौथा, वो मेंडेलियन फैक्टर की तरह बिहेव करना चाहिए। इसके अलावा वो अपने आप को एक्सप्रेस कर सकता हो। तो याद रखना, स्टेबिलिटी होनी चाहिए, रेप्लिकेशन होना चाहिए, म्यूटेशन होना चाहिए, एक्सप्रेशन भी होना चाहिए। तो बताइए क्या क्या बातें डी एन ए के लिए जेनेटिक मटेरियल होने के लिए सही है। It is one two three and four, all of them is the requirement of the any material that may act like a genetic material. So D N A is a genetic material. बीसवें क्वेश्चन के बाद हमारे पास इक्कीसवां क्वेश्चन है। याद रखना ये हार्डी विम्बर्ग रूल का क्वेश्चन है। हार्डी विम्बर्ग रूल में क्या पढ़ाया गया है कि हमारे पास P square plus two P Q plus Q square is equals to one और कांस्टेंट होता है, जिसमें ये होमोजाइगस डोमिनेंट है। जैसे capital T capital T P square को डिनोट करेगा, capital T small T heterozygous है तो वो टू पी क्यू को करेगा, और small T small T Q square को करेगा। तो बोलते हैं किसी भी पॉपुलेशन में capital T capital T capital T small T small T small T का ratio P square plus two P Q plus Q square equal to one होता है। अगर हम कभी किसी ग्राफ में अगर एक ग्राफ बनाएं और इस ग्राफ में देखने की कोशिश करें where is P square, where is Q square, where is two P Q, तो याद रखना ग्राफ कुछ यूं होगा कि उसकी इसका एक एंड पी स्क्वायर होगा, इसका दूसरा एंड क्यू स्क्वायर होगा और इसका बीच वाला बेटा टू पी क्यू होगा। ओके, अगर नेचुरल सिलेक्शन होने लगे, क्या होने लगे? नेचुरल सिलेक्शन, और नेचुरल सिलेक्शन होकर के होमोजाइगस रेसेसिव की तरफ चीजें बढ़ने लगे, अगर होमोजाइगस रेसेसिव की तरफ चीजें बढ़ने लगे तो यही ग्राफ में पी स्क्वायर की वैल्यू कम होती जाएगी, टू पी क्यू की वैल्यू भी कम होती जाएगी और क्यू स्क्वायर का एरिया बढ़ता जाएगा। यानी हम किसे सेलेक्ट कर रहे हैं? We are selecting toward the homozygous recessive. इसका मतलब हमारा सिलेक्शन एक डायरेक्शन में जाएगा और वो डायरेक्शन होगा होमोजाइगस रेसेसिव का। तो हमारा ओरिजिनल ग्राफ ये था जो कि अब शिफ्ट करके जो कि अब शिफ्ट करके इधर पहुंच गया है। इधर पहुंच गया है मतलब ये होमोजाइगस रेसेसिव की तरफ पहुंच गया है। इसका मतलब ये ग्राफ हमारा डायरेक्शनल है। देखिए ये था ओरिजिनल, ये है न्यू, तो डायरेक्शनल हो रहा है, इसका मतलब इस ग्राफ में नेचुरल सिलेक्शन हो रहा है। और अगर नेचुरल सिलेक्शन हो रहा है तो ग्राफ किसी एक प्रकार के की जीनोटाइप को ज्यादा बढ़ा रहा होगा और वो जीनोटाइप होगी स्मॉल टी स्मॉल टी या फिर क्यू स्क्वायर वाली। याद रखना जब भी ग्राफ राइट या लेफ्ट शिफ्ट करे वो डायरेक्शनल होगा।
अगर यहीं पर ग्राफ ना राइट शिफ्ट करे ना लेफ्ट शिफ्ट करे, बल्कि अपना बीच वाला पोर्शन बढ़ा दे, तो याद रखना वो टू पी क्यू पोर्शन को बढ़ा रहा, ऐसे ग्राफ को स्टेबिलाईजिंग ग्राफ बोलते हैं। We called this graph like stabilizing. तीसरे तरीके का ग्राफ ये होता है कि वो पी स्क्वायर को भी बढ़ाए, क्यू स्क्वायर को भी बढ़ाए और टू पी क्यू को कम कर दे, यानी टू पी क्यू रीजन कम हो जाए, पी स्क्वायर ज्यादा हो जाए, क्यू स्क्वायर ज्यादा हो जाए, टू पी क्यू रीजन कम हो जाए। इस तरीके का डिसरप्शनल होता है जिसमें पी स्क्वायर और क्यू स्क्वायर दोनों को सेलेक्ट किया जाता है। तो ये ग्राफ का क्वेश्चन था जो आपको आना चाहिए। आगे बढ़ जाइए, बाईसवां क्वेश्चन आया, distance between gene and percentage of recombination. या याद रखना बोला जाता है अगर एक क्रोमोसोम में एक से ज्यादा जीन है, let suppose A B C D है, तो ये सारी जीन लिंक्ड जीन बोले जाते हैं, लिंक्ड जीन। और लिंक्ड जीन में रिशफलिंग या फिर बेटा इनमें इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट नहीं हो, कम होता है। अगर कोई जीन ज्यादा दूरी है, जैसे ए और डी में दूरी ज्यादा है और ए और बी में दूरी कम है, तो उसके असॉर्ट होने के, अलग होने के due to crossing over, crossing over बेटा क्रॉसिंग ओवर से अलग होने के चांसेस, इन तीनों ही केस में ए और डी हर बार अलग हुए क्योंकि ये सबसे ज्यादा दूर है। पहले केस में ए और बी अलग हुए, लेकिन दूसरे केस में ए और बी अलग नहीं हुए, वे एक साथ गए और सी और डी अलग गए। और तीसरे केस में ए बी सी एक साथ गए और डी अलग गया। इस तरीके से हम बोल रहे हैं जितना दूर होगा जीन क्रोमोसोम में उतना ज्यादा उसमें रिकॉम्बिनेशन के चांसेस हैं। इसलिए वन परसेंटेज रिकॉम्बिनेशन, अगर जीन में एक परसेंट रिकॉम्बिनेशन है तो ये एक मैप यूनिट दूरी पर होगा। तो जितना ज्यादा रिकॉम्बिनेशन उतनी ज्यादा दूरी। तो distance between the gene and percentage of recombination show a direct relationship, जितना ज्यादा रिकॉम्बिनेशन उतना वो दूर होंगे। बाईसवां क्वेश्चन यही है। आगे चलो, तेईसवां क्वेश्चन आया ओकेजनली, याद रखिए ओकेजनली या सिंगल जीन में express more than one effect. अभी पढ़ाया था मैंने, one gene many phenotype, many phenotype, एक जीन से बहुत सारे phenotype, this is known as pleiotropy. Question number twenty three का आंसर प्लियोट्रॉपी होगा। अभी अभी मैंने एग्जांपल बताया था, that was the phenylketonuria, even sickle cell anaemia also show the pleiotropy. आगे बढ़िए, तेईसवें के बाद चौबीसवां क्वेश्चन आया और चौबीसवें क्वेश्चन में family pedigree of the Queen Victoria show inheritance which disease, it is haemophilia. Royal family disease इसीलिए इसे बोला गया क्योंकि इंग्लैंड की महारानी क्वीन विक्टोरिया, उनको ये डिसीज थी और उन्होंने ये डिसीज एक्चुअली एक्स क्रोमोसोम में थी और एक्स क्रोमोसोम से उन्होंने अपने नाती पोतों बेटों में ये आगे बढ़ने दी, इस वजह से ये डिसीज रॉयल फैमिली डिसीज बोली जाती है। तो क्वेश्चन नंबर चौबीस, it is haemophilia. आगे बढ़ जाइए, पच्चीसवां क्वेश्चन है एल्बिनिज्म।
एल्बिनिज्म एक बीमारी है जिसमें मेलानिन का कंटेंट बॉडी में एकदम कम हो जाता है, मेलानिन बहुत कम हो जाता है और आपकी skin, hair, even eyes, cornea ये सब वाइट हो जाते हैं, वाइट होने लगते हैं। ऐसी बीमारी है एल्बिनिज्म। फिनाइल कीटोन्यूरिया मैंने पढ़ाया ही है, ये ऑटोसोमल रिसेसिव डिसीज है। याद रखना एल्बिनिज्म भी ऑटोसोमल रिसेसिव डिसीज है, तो रिसेसिव ऑटोसोमल जीन की वजह से होने वाली ये दोनों डिसीज हैं, albinism and phenylketonuria. Question number छब्बीस हो गया। क्वेश्चन नंबर छब्बीस में आपको पता है तीन प्रकार से सेक्स डिटर्मिनेशन होता है। एक होता है एक्स ओ टाइप, एक होता है एक्स वाई टाइप और एक होता है Z W type. X O type ज्यादातर इंसेक्ट ऐसे होते हैं। एक्स वाई टाइप में ड्रोसोफिला होता है, इसके अलावा ह्यूमन भी एक्स वाई टाइप होते हैं, और जेड डब्ल्यू टाइप ये बर्ड्स की बेटा सेक्स डिटर्मिनेशन है। आपसे पूछा गया है कि ग्रॉस हॉपर क्या है। ग्रॉस हॉपर में बेटा X O type of the sex determination होता है, तो it is a second option, twenty six का सेकेंड ऑप्शन होगा। आगे बढ़ जाइए, अगला क्वेश्चन आएगा twenty seven, ovaries are rudimentaries. Ovaries किसमें रूडिमेंट्री हो गई हैं? It is Turner syndrome, क्योंकि टर्नर सिंड्रोम में कंडीशन आती है बेटा बाईस पेयर क्रोमोसोम एक जैसे होते हैं, प्लस एक्स वाई या एक्स एक्स हो सकता था तो ये नॉर्मल होता, या फिर एक्स वाई भी नॉर्मल होता, लेकिन बाईस क्रोम पेयर क्रोमोसोम एक जैसे हैं और इसके बाद एक्स ओ कंडीशन आ गई है। इस कंडीशन को हम लोग टर्नर सिंड्रोम बोलते हैं। It is monosomy, और इसमें जो जो भी फीमेल है उसकी ओवरी रूडिमेंट्री हो गई है, और ओवरी रूडिमेंट्री होने की वजह से वो स्टेराइल है, यानी रिप्रोडक्शन करने के काबिल नहीं है। अगला क्वेश्चन आया अट्ठाईस, सॉल्टेशन। सॉल्टेशन का मतलब होता है बेटा म्यूटेशन, और एक बड़ा म्यूटेशन, बड़ा चेंज, अचानक ही आपके डी एन ए में कोई बड़ा चेंज हो जाए, that is known as mutation. तो याद रखना सिंगल स्टेप लार्ज म्यूटेशन, आपके क्रोमोसोम में एक स्टेप में बड़ा म्यूटेशन हो जाए तो उसे सॉल्टेशन कहते हैं। अगला क्वेश्चन आइए, it is known as panspermia, मैंने कभी पढ़ाया था। This theory is also known as cosmozoic theory, और इस थ्योरी के मानने वाले लोग मानते हैं कि ये जो हमारी धरती पर लाइफ आई है, ओरिजिन ऑफ लाइफ हुआ है, वो किसी दूसरे प्लेनेट से आया है, किसी दूसरे प्लेनेट से होकर के आया है। तो याद रखना ये origin of life, origin of नहीं, origin of life on earth को एक्सप्लेन करता है। तो उनतीस का third option will be correct option. Thirtieth question आएगा, Miller created electric discharge apparatus. आपको मालूम है मिलर ने एक इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज अपरेटस बनाया था जिसमें उन्होंने इलेक्ट्रोड ले करके वही बेटा वही सारी चीजें पैदा की थी जो प्रिमिटिव उस समय पर प्रिमिटिव अर्थ में प्रेजेंट थी, और उन्होंने कीमो इवोल्यूशन का, केमिकल इवोल्यूशन का की थ्योरी को प्रूफ करने की कोशिश की थी कि कैसे बेटा केमिकल इवोल्यूशन हुआ। उन्होंने इस स्पार्क डिश में अमोनिया ली थी, हाइड्रोजन लिया था, इवन मीथेन ली थी, साथ में इधर से बॉइलिंग वाटर लिया था। बॉइलिंग वाटर से बेटा एच टू ओ बेटा वेपर के रूप में पहुंचा था, और यहाँ पर टेम्परेचर लगभग आठ सौ डिग्री सेंटीग्रेड लिया था, जो उस समय की अर्थ के टेम्परेचर को सिमुलेट करता है। सिमुलेट मतलब सिमिलर रखता है, and that's why this reaction was known as simulation reaction और सिमुलेशन एक्सपेरिमेंट। थर्टीएथ क्वेश्चन में आठ सौ सीसी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है जुरासिक पीरियड। याद रखना मीजोजोइक एक समय है, एरा है। इस मीजोजोइक एरा के कई फेजेस हैं। अगर मैं क्वेश्चन नंबर इसी पेपर के क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर मैं आपको बताता हूं, आप मेरे साथ इसका एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सतहत्तर में जाऊंगा जो अभी आएगा, वहां पर आपको पता चलेगा कि इस मीजोजोइक एरा की तीन बेटा पीरियड थे। एक था ट्राइएसिक, एक था जुरासिक, एक ट्राइएसिक था, एक जुरासिक था और एक था क्रिटेशियस। तो याद रखना रेप्टाइल में डायनासोर की उत्पत्ति ट्राइएसिक में हुई। उत्पत्ति याद रखना, उत्पत्ति डायनासोर यहां पर उत्पत्ति हुए, और जुरासिक में उनका डोमिनेंट हुआ, बहुत ज्यादा डोमिनेंट हो गए, और क्रिटेशियस आते आते वो एक्सटिंक्ट होने लगे। तो अब क्वेश्चन जुरासिक पीरियड से है, तो कई लोग डायनासोर देखने लगते हैं, तो डायनासोर बिकम एक्सटिंक्ट, एक्सटिंक्ट नहीं हुए जुरासिक में, वो क्रिटेशियस में हुए, तो ये तो नहीं हुआ। याद रखना ये भी नहीं है, reptile and origin of mammal like reptiles नहीं है। आपको ये क्वेश्चन लगाने पड़ेगा, gymnosperm are dominant plant and first bird appear, क्योंकि जुरासिक पीरियड में ही पहली बर्ड अपीयर हुई थी, जो जो कुछ कुछ आर्कियोप्टेरिक्स जैसी लगती थी। तो Jurassic period is the the period of the gymnosperm and dominant plant and and the first bird appear. तो थर्टी फर्स्ट का क्वेश्चन का आंसर बेटा आप लोग पहला कर लीजिएगा, आगे बढ़ जाइएगा। थर्टी फर्स्ट के बाद आया थर्टी सेकेंड, और इस क्वेश्चन को the transforming substance on pneumococcus in Griffith experiment, it was D N A. आपको याद होगा डीएनए ही था जो आर फॉर्म यानी आर फॉर्म ऑफ न्यूमोकोकस से हीट किल्ड एस फॉर्म के अंदर जाता था, it was D N A. तो D N A was a transforming principle, ये ग्रिफिथ ने प्रूव किया था। अगला क्वेश्चन थर्टी टू के बाद आता है भाई हमारा, अगला क्वेश्चन आता है thirty three, what is the distance between two base pair in the double helical model. Double helical model के बारे में मैंने आपको पढ़ाया था कि एक पिच के बारे में आपको आइडिया होगा, जो डीएनए की एक पिच होती है दिस, इस पिच का जो बेटा डिस्टेंस होता है वो होता है चौंतीस नैनोमीटर, चौंतीस नैनोमीटर की ये डिस्टेंस होती है। लेकिन इस डिस्टेंस के बीच में दस बेस पेयर पाए जाते हैं, दस बेस पेयर। तो दस बेस पेयर में से हर बेस पेयर कितना होगा? दसों बेस पेयर मिलकर के चौंतीस नैनोमीटर, दस बेस पेयर मिलकर के चौंतीस नैनोमीटर अगर डिस्टेंस कवर करते हैं तो एक बेस पेयर से दूसरे बेस पेयर के बीच में कितना डिस्टेंस होगा बाई दस, that is three point four nanometer. तो answer will be three point four nanometer. I think it is, oh my goodness, I I am very much sorry, I am very much sorry, ये थर्टी फोर एंगस्ट्रॉम है, याद रखना, it is a thirty four angstrom. ये भी थर्टी फोर एंगस्ट्रॉम है, ये भी थ्री पॉइंट फोर एंगस्ट्रॉम है। I am very much sorry. एक बार फिर से इस क्वेश्चन को देख लीजिए, मेरे से यूनिट देखने में गलती हो गई और यही देखिए इस तरीके की गलतियां मुझसे हो गई तो आपसे भी हो सकती हैं, ये याद रखिएगा। जो भी आपकी डीएनए हेलिक्स है, this this D N A helix, once again फिर से समझने की कोशिश कीजिएगा, इसकी जो डिस्टेंस होती है वो नैनोमीटर में होती है बेटा थ्री पॉइंट फोर नैनोमीटर या फिर थर्टी फोर एंगस्ट्रॉम। अब सही है, three point four into ten to power nine meter minus nine meter या फिर thirty four into ten to power minus ten meter, ये डिस्टेंस है। और इस डिस्टेंस के बीच में दस बेस पेयर है, याद रखना दस बेस पेयर है। अब हर बेस पेयर के बीच इक्वी डिस्टेंस है, तो मैं अगर नैनोमीटर में क्वेश्चन निकालूं तो ये वाली वैल्यू लूंगा और एंगस्ट्रॉम में निकालूं तो ये वाली वैल्यू निकालूंगा। तो अगर मैं नैनोमीटर में निकालूं तो दस base pair three point four nanometer, इसलिए एक बेस पेयर बराबर थ्री पॉइंट फोर बटा दस बराबर पॉइंट थ्री फोर नैनोमीटर आएगा आंसर। और अगर मैं यही एंगस्ट्रॉम में निकालूं तो it will be thirty four upon ten will be three point four angstrom. तो एंगस्ट्रॉम में इसका आंसर अलग है और नैनोमीटर में इसका आंसर अलग है। तो ये वाला तो बेटा आंसर नहीं हो सकता, answer will be the first option. तो फर्स्ट ऑप्शन नैनोमीटर में है and that's why thirty three question का पहला ऑप्शन सही होगा। थर्टी थ्री के बाद थर्टी फोर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, how much D N A base sequence among the human being is same. कोई भी दो ह्यूमन बीइंग निन्यानवे पॉइंट नौ परसेंट सेम होते हैं, मैं और आप या आप कोई दूसरा ह्यूमन बीइंग निन्यानवे पॉइंट नौ परसेंट सिमिलर होते हैं। यही ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट में बताया गया। पॉइंट वन परसेंट का केवल डिफरेंस होता है किसी भी दो ह्यूमन बीइंग के बीच में, और इस डिफरेंस से ही पूरी दुनिया के लोग अलग अलग है। आगे बढ़ जाइए।
अगला क्वेश्चन आया, इसे बैलेंस करना है, तो याद रखना इनमें से जो एक्सॉन होते हैं ये कोडिंग सीक्वेंस होते हैं। ओके, एक्सॉन तो कोडिंग सीक्वेंस होते हैं। ओके, इंट्रॉन जो होते हैं they are non coding sequence. Genetic code के बारे में नीरेनबेन खुराना एंड मैथेई ने बताया था, और डीएनए पैकेजिंग न्यूक्लियोसोम के, के साथ की जाती है। तो question number thirty five, one is D, two is A, third is B and fourth is C. इसका आंसर होगा that will be the third option. Third option सही करिए और आगे बढ़ जाइए पैंतीसवें क्वेश्चन का। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन आएगा रिमूवल ऑफ इंट्रॉन। देखिए दोबारा क्वेश्चन आया तो अब और ध्यान से देख लीजिए। जब आरएनए बनता है तो उसमें कुछ रीजन होता है एक्सॉन, फिर इंट्रॉन, एक्सॉन, फिर इंट्रॉन, फिर एक्सॉन, फिर इंट्रॉन, एक्सॉन, इंट्रॉन। तो इनमें से कुछ रीजन है जो कोडिंग है एक्सॉन, कुछ नॉन कोडिंग है इंट्रॉन, एक्सॉन, इंट्रॉन और एक्सॉन। इस तरीके से ये वाले रीजन कोडिंग है। तो सारे कोडिंग रीजन को आपस में जोड़ दिया जाए और बेटा नॉन कोडिंग रीजन को हटा दिया जाए, इस प्रोसेस को हम लोग स्प्लाइसिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? स्प्लाइसिंग। तो याद रखना it is known as splicing. Thirty six का आंसर होगा स्प्लाइसिंग। अगला क्वेश्चन आएगा thirty seven, the experiment which provide unequivocal proof that D N A is genetic material came from the experiment of Hershey and Chase. और हार्से एंड चेज के एक्सपेरिमेंट को हम लोगों ने बोला था ब्लेंडर्स एक्सपेरिमेंट। और इस ब्लेंडर्स एक्सपेरिमेंट के दौरान याद रखना वो एक वायरस लेते थे, लैम्डा फेज वायरस, बैक्टीरियोफेज नाम का वायरस था। बैक्टीरियोफेज नाम के वायरस का ये इन्फेक्शन कराते थे। ये है बैक्टीरियोफेज। बैक्टीरियोफेज वायरस का अपना डीएनए था जो इन्फेक्ट होकर के बैक्टीरिया के अंदर जाता था। तो इनका पहला बेटा स्टेप हुआ करता था इन्फेक्शन। इन्फेक्शन करने के बाद ये इस पूरे मटेरियल को बहुत तेजी से ब्लेंड करते थे, ब्लेंडिंग करते थे या फिर एजिटेशन करते थे, हिला देते थे ताकि बचे हुए वायरस और बैक्टीरिया एक दूसरे से अलग हो जाए, और फिर उसका सेंट्रीफ्यूगेशन कर देते थे। तो तीन मेन स्टेप में ये रिएक्शन होती थी, इन्फेक्शन, ब्लेंडिंग एंड सेंट्रीफ्यूगेशन। और उसके बाद वो टेस्ट ट्यूब को ऑब्जर्व करते थे और टेस्ट ट्यूब में दो तरीके के मटेरियल मिलते थे, एक बेटा सुपरनेटेंट और एक पैलेट। और सुपरनेटेंट और पैलेट को देख करके वो पता लगाते थे कि डीएनए कहाँ गया। कैसे पढ़ना है वो मेरे वीडियो में ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, उसे जाकर देखिए, और मैंने एक्सपेरिमेंट पढ़ा रखा है। तो हार्से एंड चेज के इस एक्सपेरिमेंट का नाम ब्लेंडर्स एक्सपेरिमेंट था, जिससे प्रूफ हो गया था डीएनए ही जेनेटिक मटेरियल है। अगला क्वेश्चन अड़तीस, याद रखना, fossil as an evidence for the evolution of life is known as palaeontology evidence. Palaeontology का मतलब होता है स्टडी ऑफ, पैलेंटोलॉजी का मतलब ही होता है स्टडी ऑफ फॉसिल्स। फॉसिल्स की जो स्टडी है उसी को हम लोग पैलेंटोलॉजी का नाम ऑलरेडी देते हैं, याद रखना। तो अड़तीस क्वेश्चन का आंसर सही होगा बेटा, फर्स्ट आंसर। आगे बढ़ जाइए। Thirty nine, the fitness according to Darwin, Darwin refers to. Darwin ने बहुत फेमस थ्योरी दी है, उन्होंने बोला स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस, यानी इस दुनिया की सारी स्पीसीज अपने स्ट्रगल करने के लिए, सॉरी अपने एग्जिस्टेंस के लिए स्ट्रगल कर रही हैं, जिंदा रहने के लिए संघर्ष कर रही हैं, और ये संघर्ष जीतने के लिए उन्हें फिट रहना पड़ता है, सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट। तो लोग बोलते हैं कि फिटेस्ट होना क्या मतलब है, फिट होना क्या मतलब है, डार्विन के अनुसार फिट होना का मतलब क्या है? डार्विन के अनुसार फिट वही है जो एडवर्स कंडीशन में भी सरवाइव करके बच्चे पैदा कर सके और वो बच्चे भी फिट हो। इसका मतलब फिटनेस का मतलब है रिप्रोडक्शन फिटनेस। तो याद रखना डार्विन की फिटनेस का मतलब है रिप्रोडक्टिव फिटनेस। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का आंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन। आगे बढ़े, फोर्टियथ क्वेश्चन आ जाता है, इस क्वेश्चन को ध्यान दें। फ्रेडरिक मिस्चर, इन्होंने सबसे पहले सेल के न्यूक्लियस के अंदर एक एसिडिक सब्सटेंस देखा। एसिडिक सब्सटेंस को इन्होंने न्यूक्लिन नाम रखा। क्यों न्यूक्लिन नाम रखा? क्योंकि वो न्यूक्लियस के अंदर था, और ये बात उन्होंने अठारह सौ उनहत्तर में की, अठारह सौ उनहत्तर में, और इस वजह से फोर्टियथ क्वेश्चन का आंसर थर्ड होगा। Identify D N A as acidic substance and named it nuclein in eighteen sixty nine. Forty question के बाद, फोर्टियथ क्वेश्चन के बाद हमारे पास आता है बेटा <clears throat> अगला क्वेश्चन आता है, ध्यान सुनिएगा। And this question is choose the correct option for sickle cell anemia and thalassemia. Sickle cell anemia में छठी position, sixth position of beta chain ये गड़बड़ हो जाती है, और गड़बड़ हो जाने का मतलब है quality of the beta chain decreases, quality खराब हो जाती है। जबकि थैलेसीमिया में क्वांटिटी ऑफ हीमोग्लोबिन कम हो जाती है, क्वांटिटी ऑफ हीमोग्लोबिन कम होने लगती है। तो एक क्वालिटेटिव प्रॉब्लम है और एक क्वांटिटेटिव प्रॉब्लम है। तो इकतालीस के हिसाब sickle cell anemia is a qualitative problem and thalassemia is quantitative problem. So forty one is the first.
पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस जितने भी होते हैं वो क्वांटिटेटिव है, और थैलासीमिया एक thalassemia A is a polygenic inheritance. और याद रखना पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस का भी मतलब समझिएगा, पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस वो इनहेरिटेंस होते हैं जिनमें मैनी जीन, ये प्लियोट्रॉपिक के उल्टे होते हैं, मैनी जीन वन रिस्पांस, एक रिस्पांस और उस रिस्पांस के लिए बहुत सारी जीन इंपॉर्टेंट लगी रहती है। तो इस तरह से सिकल सेल एनीमिया एक क्वालिटेटिव प्रॉब्लम हुई और थैलासीमिया एक क्वांटिटेटिव प्रॉब्लम हुई। इकतालीस के बाद आपके सामने बयालीस क्वेश्चन आता है। During the translation protein synthesis the enzyme that catalyse the peptide bonding located in. देखिए इस क्वेश्चन को ध्यान से समझिए। हमारा जो एम आर एन ए होता है, this is a m R N A, इस एम आर एन ए से ही प्रोटीन सिंथेसिस होनी है, इसलिए यहाँ पर एक लार्जर यूनिट और स्मॉलर यूनिट मिल करके यहाँ टी आर एन ए की मदद से बेटा प्रोटीन सिंथेसिस करते हैं। अब प्रोटीन सिंथेसिस करने के दौरान अमीनो एसिड और दूसरे अमीनो एसिड के बीच में पेप्टाइड बॉन्ड बनता है। अब इस पेप्टाइड बॉन्ड को बनाने के लिए हमारे पास एक एंजाइम होता है पेप्टाइडिल ट्रांसफरेज। अब इस पेप्टाइडिल ट्रांसफरेज का काम प्रोकैरियोट में तेईस एस आर आर एन ए करता है। तेईस S R R N A is also known as ribozyme, और ये राइबोजाइम जो होता है वो लार्जर यूनिट का पार्ट है। तो पूछा जाता है लार्जर यूनिट में बेटा पेप्टाइड बॉन्ड फॉर्मेशन का यूनिट होता है कि स्मॉलर में होता है? I am sorry, smaller के लार्जर में, तो आपको लार्जर लगाना पड़ेगा। तो अभी ये डायग्राम पे बहुत ज़्यादा फोकस मत करिएगा। So you have to ribozyme, ribozyme के लिए जाना चाहिए। तो larger sub unit of the ribosome forty two का आंसर होगा। अगला क्वेश्चन बढ़ा दीजिए। अगले क्वेश्चन में आएंगे, which of the following human gene that has the longest stretch of D N A और टू पॉइंट फोर मिलियन। ये ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट का डायरेक्ट क्वेश्चन है और ये डिस्ट्रोफिन जीन है जो टू पॉइंट फोर मिलियन बेसिस की बनी होती है, याद रहिए। आगे बढ़ जाइए, तैंतालीस के बाद चौवालीस क्वेश्चन आता है। एक स्ट्रक्चर दिया गया पूछना, जिसमें उन्होंने ए के बारे में पूछा है। A is D N A, B is H one histone and C is histone octamer. ये एक डिस्क है हिस्टोन ऑक्टामर, ये मैंने आपको पैकेजिंग ऑफ डी एन ए में ऑलरेडी पढ़ा रखा है। तो A is D N A, B is H one histone and C is histone octamer. चौवालीसवें question का आंसर है बेटा फर्स्ट। आगे बढ़ जाइए, पैंतालीसवां क्वेश्चन आया, कॉलम को मैच कराना है। डार्विन ने क्या किया? डार्विन ने नेचुरल सिलेक्शन की थ्योरी को बारे में बताया था, डी व्रीज ने म्यूटेशनल थ्योरी के बारे में बताया था, पाश्चर ने बताया स्वान नेक वाला एक्सपेरिमेंट किया था और इन्होंने स्पॉन्टेनियस जनरेशन या स्पॉन्टेनियस क्रिएशन की थ्योरी को नकार दिया था, और लेमार्क ने इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टर के बारे में बताया था। तो इस तरीके से one is C, two is D, one is C, two is D, three is B, three is B, four is one. I think ये पैंतालीसवें का भी आंसर पहला ही होगा। पहला आंसर होने की के बाद आप लोग इसे आगे बढ़ जाइए। छियालीसवां क्वेश्चन आएगा। आप लोग को डायग्राम दिख नहीं रहा होगा क्योंकि वो ब्लैक कलर से है, तो मैं आपको वो डायग्राम एक बार आपके सामने रख देता हूं ताकि आपको और विजिबल हो जाए। ओके, डायग्राम में यहाँ पर कुछ ऐसे एरो बना हुआ है जिसमें इस जगह फाइव प्राइम लिखा हुआ है, इस जगह थ्री प्राइम, इधर फाइव प्राइम लिखा हुआ है, इधर थ्री प्राइम लिखा हुआ है। फिर ये एक ब्लॉक बना हुआ है, इस ब्लॉक से जुड़ा हुआ ये एरो है। यहाँ पांच लिखा है, यहाँ चार लिखा है, यहाँ दो लिखा है, यहाँ तीन लिखा है, यहाँ एक लिखा है। अब वो तुमसे पूछ रहे हैं कि बताइए इसमें एक दो तीन चार क्या है। तो याद रखना हमेशा three to five prime end यानी कि ये वाला स्ट्रैंड होगा कोडिंग और ये वाला टेम्पलेट। तो सबसे पहले तो सेकंड वाला पोर्शन is template strand, three वाला is coding, और सारे रेफरेंसेस कोडिंग स्ट्रैंड के रेस्पेक्ट में होते हैं। तो कोडिंग के अप स्ट्रीम में ये हो गया प्रमोटर और ये बेटा डाउन स्ट्रीम में हो गया टर्मिनेटर। इसके अलावा क्या हो सकता है आप लोग देखते जाइए। तो क्वेश्चन नंबर छियालीस में प्रमोटर is five, okay, इसके बाद structural gene is four, terminator terminator is one, terminator जो है वो वन है, ये वन टर्मिनेटर, और टेम्पलेट स्टैंड is to और coding strand is three. So A is five, B is one, B is four, B is four, C is one, D is two and E is three. ये कहाँ पर मिलेगा? It will be in third option, और इस हिसाब से तीसरा ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है भाई V N T R, variable number of tandem repeats, इसका फुल फॉर्म है variable number of tandem repeat. और वी एन टी आर एक प्रकार के रिपीटिटिव डी एन ए है, रिपीटिटिव डी एन ए है जो डी एन ए में बार बार डी एन ए में रिपीटेड करते हैं, ये सीक्वेंसेस हैं, और इन्हें हम लोग माइक्रो सैटेलाइट की श्रेणी में रखते हैं। और माइक्रो सैटेलाइट का एक बेस पेयर कांस्टेंट होता है और वो आपकी बुक में दिया है, लर्न करिए और आगे बढ़िए। तो इसका क्वेश्चन होगा सैटेलाइट डी एन ए या फिर माइक्रो सैटेलाइट डी एन ए। तो सैंतालीस का आंसर जो होगा वो होगा सेकंड। आगे बढ़ जाइए।
सैंतालीस के बाद आपके साथ अड़तालीस आएगा। अड़तालीस क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, पूछा गया isotope use by Hershey and Chase. Blenders experiment में फास्फोरस बत्तीस और सल्फर पैंतीस यूज किया था, दोनों के दोनों रेडियो एक्टिव थे और इस तरीके से उन्होंने प्रूव किया था D N A replication is semi sorry D N A is a genetic material. तो हार्से एंड चेज के एक्सपेरिमेंट में फास्फोरस बत्तीस और सल्फर पैंतीस यूज किया गया था। फर्स्ट ऑप्शन अड़तालीस का फर्स्ट ऑप्शन हो गया। अड़तालीस के बाद छियालीस अड़तानवे आता है। ध्यान सुनिए, मैंने बोला था हार्से एंड चेज के एक्सपेरिमेंट में पहला इन्फेक्शन जब हम लोग बैक्टीरिया से इसका करवाते थे और डी एन ए आता था तो पहला स्टेप था इन्फेक्शन। इन्फेक्शन के बाद दूसरा स्टेप था ब्लेंडिंग, अगर आप भूले नहीं हो, ब्लेंडिंग या फिर एजिटेशन। और तीसरा स्टेप था बेटा सेंट्रीफ्यूगेशन। तो याद रखना ये तीन स्टेप हो गए हैं, इन्फेक्शन, ब्लेंडिंग एंड सेंट्रीफ्यूगेशन। तो इसका एग्जाम्पल होगा फर्स्ट। अंकित बेटा, तुमने वो क्या नाम है इवोल्यूशन का टॉपिक उसमें पढ़वाया नहीं क्या बच्चों का? कल आ रहा है वो ऐप में मिल रहा है, ठीक है, ओके। तो इवोल्यूशन के टॉपिक भी मैंने शुरू कर दिए, लास्ट चैप्टर है और वो लोग अपने ऐप में जाकर के आप लोग देखिए। अगला क्वेश्चन है उनचास के बाद आता है पचास, R N A polymerase transcribe, R N A polymerase first. याद रखना यूकैरियोट के केस में यूकैरियोट के केस में तीन आर एन ए पॉलीमरेज होते हैं, R N A polymerase first, second और थर्ड, और ये बनाते हैं आर एम टी, यानी फर्स्ट वाला बनाता है आर आर एन ए, सेकंड वाला बनाता है एम आर एन ए और थर्ड वाला बनाता है टी आर एन ए। तो जितने प्रकार के आर आर एन ए हैं वो generally R N A polymerase first से बनते हैं। तो twenty S R R N A, five point eight S R R N A, eighteen S R R N A, यानी ऑल ऑफ these को बनाता है। इनमें से एक होता है बेटा five S R R N A, इसके लिए थोड़ा सावधान रहना क्योंकि ये भी आपको आर आर एन ए बनाएगा, लेकिन ये थर्ड वाले से बनता है, बाकी सारे are R N A first वाले से बनते हैं, R N A polymerase first eukaryote में। और प्रोकैरियोट में हर तरीके का आर एन ए, चाहे वो आर आर एन ए हो, चाहे एम आर एन ए हो, चाहे टी आर एन ए हो, एक ही एंजाइम से बनता है। So R N A polymerase first will form all of them. आगे बढ़ जाइए, इक्यावन क्वेश्चन आएगा और इसमें नाइट्रोजन बेस पेयर की गिनती करनी है। ये सिंगल स्ट्रैंडेड डी एन ए है और सिंगल स्ट्रैंडेड डी एन ए में एक चेन होगी और एक चेन होगी तो बेसेस होंगे, बेस पेयर नहीं होंगे, और बेसेस पाए जाएंगे न्यूक्लियोटाइड में।
जितने भी बेटा डबल स्टैंडर्ड डीएनए होंगे उनमें पेयरिंग होगी। तो double stranded always have the base pair and single stranded always have the number of nucleotide. तो five X one seventy four five three eight six nucleotide होंगे। बैक्टीरियोफेज लैम्डा में four eight five zero two base pair होंगे। एस्चेरिचिया कोलाई में four point six into ten to power six base pair होंगे और हैप्लॉइड ह्यूमन डीएनए में three point three into ten to power nine base pair होंगे। ये लर्न करना है और इक्यावन का सही आंसर आपके सामने है third. A is two, B is one, C is four, three, D is third. और इस तरीके से इक्यावन आपका आंसर सही हो गया। आगे बढ़िए, बावनवा क्वेश्चन आपके सामने आएगा, इसे देखिए। Select the correct statement with respect to A U G. A U G एक बेटा कोडॉन है जो मिथियोनिन को कोड करता है, मिथियोनिन। और याद रखना ये एक स्टार्ट कोडॉन भी है, यानी डीएनए की डीएनए सॉरी एमआरएनए की पे प्रोटीन सिंथेसिस इसी कोडॉन से शुरू होगी। तो it code for methionine only, it is an initiator codon, it code for methionine in both prokaryote and eukaryote, all of these, सब कुछ सही है। इसका आंसर बावन का आंसर होगा फोर। आगे बढ़ जाइए, बावन के बाद आपके सामने आता है एक डायग्राम, इसे देखिए, जिसमें से डीएनए से डीएनए बनना it is replication, R for replication. D N A से एमआरएनए बनना it is transcription, transcription. ये है रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, एमआरएनए से डीएनए बनना, और एमआरएनए से प्रोटीन बनना it is known as translation. तो सारे स्टेप आपको आने चाहिए। पहला है रेप्लिकेशन, देखिए रेप्लिकेशन कहाँ है, दूसरा है ट्रांसक्रिप्शन, ठीक है। A is replication, A is replication, transcription, reverse transcription and translation. Third will be the correct answer, यानी कि हमारे क्वेश्चन तिरेपन का तीसरा ऑप्शन सही होगा। आगे बढ़ जाइए, तिरेपन के बाद आपके सामने आता है fifty fourth question. If one strand of D N A has the nitrogen base sequence this, ये नाइट्रोजन बेस का सीक्वेंस है, एक strand. The sequence in the complementary strand, इसका जस्ट अपोजिट होगा। डीएनए में ही पूछा गया तो A will pair with T, T will pair with A, G will pair with C, C will pair with G, T will pair with A, T will pair with A, G will pair with C and A will pair with T. A और T, T और A, तो आप T A C G A A C T। तो चौवन क्वेश्चन का आंसर फर्स्ट है T A C G A A C T. आगे बढ़ जाइए, चौवन के बाद पचपन क्वेश्चन आया।
Mendel perform a dihybrid cross between round yellow and wrinkled green seeded plant, then find out the number of capital R capital R. सुनो, इन्होंने capital R capital R capital Y capital Y और small r small r small y small y से क्रॉस किया, फिर एफ वन बनाया capital R small r capital Y small y, फिर इन्होंने इसकी सेल्फिंग कर दी capital R small r capital Y small y की, और फिर इन्होंने बोला कि अब प्रोजनीज कैसी बनेगी पता कैसे लगाएंगे। तो याद रखना, जब भी कोई होमोजाइगस प्रोजनी मिले, जैसे कैपिटल वाई कैपिटल वाई, तो इसका वैल्यू हमेशा वन बाई सिक्सटीन होता है, और हेट्रोजाइगस प्रोजनी मिले तो इसका होगा टू बाई सिक्सटीन, और इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए या जोड़ दीजिए या फिर मल्टीप्लाई कर दीजिए, कुछ भी करिए, it is two by sixteen ही होगा, आंसर आएगा टू बाई सिक्सटीन। ओके, तो दो बटे सोलह ये आपका एग्जाम्पल हो सकता है। Okay, this will be the answer. So F two genotype में आंसर आएगा, no no it's not the, देख लीजिए एक बार, आंसर यही होना चाहिए पचपन का टू बाई सिक्सटीन ये वाला। ओह I am sorry I am sorry I am sorry, ये जो होगा कैपिटल आर स्मॉल are होगा, it is always two by four, capital Y capital Y it is one by four. ये कहां से आया याद रखिए, जैसे हम लोग बोलते हैं capital T capital T capital T small t और स्मॉल टी स्मॉल टी, इनका रेशियो होता है one is to two is to one, तो one two three four total मिलाकर फोर, तो कैपिटल टी कैपिटल टी कितना होगा वन बाई फोर, और capital T small t two by four, और small t small t one by four. तो जहां पर भी होमोजाइगस मिले वहां पर वन बाई फोर और जहां हेट्रोजाइगस मिले वहां पर टू बाई फोर। अब इन्हें मल्टीप्लाई कर दीजिए, so two by sixteen answer आएगा। कल को कोई तुमसे पूछे बताओ capital R small r capital Y small y कितना मिलेगा, तो it will be two by four into two by four, it is four by sixteen, ये आंसर होगा। तो ऐसे निकाला जा सकता है, और वो भी तब जब पेरेंट होमोजाइगस डोमिनेंट और होमोजाइगस रिसेसिव से शुरू हुए हों। तो पचपनवें क्वेश्चन का answer will be the third, two by sixteen. आगे बढ़ जाइए, छप्पनवें क्वेश्चन का स्टेबलाइजिंग सिलेक्शन, पहले मैंने बोला था ये है मेन, आपका मेन है P square two P Q और क्यू स्क्वायर वाला ग्राफ। अब अगर इस ग्राफ में राइट शिफ्टिंग हो जाए या फिर लेफ्ट शिफ्टिंग हो जाए तो ये तो डायरेक्शनल है, पर अगर इसी ग्राफ में केवल मिडिल पोर्शन के लोग आगे बढ़ जाएं, यानी हेट्रोजाइगस का नंबर ज्यादा बढ़ जाए, it is stabilising. तो इंटरमीडिएट फॉर्म ऑफ ट्रेट अगर बढ़ जाए छप्पनवा, तो फिर हम लोग स्टेबलाइजिंग बोलेंगे। Stabilizing selection favour intermediate form of trait, तो second will be the answer. आगे बढ़ जाइए। The proportional of the plant that were dwarf and tall in F two generation of Mendel experiment. Mendel experiment का रेशियो था थ्री is to one, total हो गया फोर। तो ये थे टॉल और ये थे ड्वार्फ। तो अगर मैं ड्वार्फ बोलूं तो क्या होगा, it will be one by four, और टॉल बोलूं तो क्या होगा, it is three by four. तो तो इन्होंने पूछा ड्वार्फ एंड टॉल, तो ड्वार्फ होगा वन बाई फोर और टॉल होगा थ्री बाई फोर। तो फर्स्ट ऑप्शन होगा फिफ्टी सेवन का फर्स्ट ऑप्शन। आगे बढ़ जाइए, फिफ्टी सेवन के बाद फिफ्टी एट क्वेश्चन आएगा। Stanley Miller perform his experiment explanation of origin of life in which year? It is nineteen fifty three. इनके फिफ्टी एट क्वेश्चन का आंसर होगा नाइनटीन फिफ्टी थ्री, और इनके एक्सपेरिमेंट का नाम था सिमुलेशन एक्सपेरिमेंट, और इन्होंने अपरेटस लिया था spark discharge apparatus, spark discharge apparatus. Fifty eight के बाद हमारे पास फिफ्टी नाइन क्वेश्चन आएगा। Earliest life form on earth were, earth में जो अर्लीस्ट लाइफ फॉर्म थे वो कौन थे? तो इसके लिए एग्जाम्पल है बेटा, it is chemo heterotroph. सबसे पहले कीमो हेट्रोट्रॉप आए, फिर फोटोसिंथेसिस वाले लोग आए। तो आपको याद होगा, मैंने, अच्छा नहीं याद होगा तो आप ये फार्मूला लर्न कर लीजिए, a man of California got viral chicken pox. तो अब इसे कैसे याद रखेंगे, आपको कैसे याद रखना है? सबसे पहले एटॉमिक फेज I, atomic phase आई यानी सारे जिस एलिमेंट थे वो एटॉमिक फॉर्म में थे, नाइट्रोजन हो या कार्बन हो, ये सब एटॉमिक फॉर्म में थे। फिर मॉलिक्यूलर फॉर्म आया, मॉलिक्यूलर फॉर्म में नाइट्रोजन बन गया, कार्बन डाइऑक्साइड बनने लगी, इट्स इस तरीके से। फिर इन मॉलिक्यूलर फॉर्म से ऑर्गेनिक मटेरियल बने, और वो भी simple, O for organic, simple organic material बने।
ऑर्गेनिक के बाद आए बेटा कोलॉइडल फॉर्म, कोलॉइडल फॉर्म, और इसी दौरान कोजरवेट बना। अभी तक सब कुछ नॉन लिविंग है। फिर इसके बाद गॉट मतलब जीन, जी फॉर जीन, फिर इसके बाद वायरस बने, और उसके बाद बनी पहली सेल, और ये सेल कीमो ऑटोट्रॉप थी, कीमो हेट्रोट्रॉप थी, याद रखना। इसके बाद फोटोसिंथेटिक फॉर्म बना, फोटोसिंथेटिक। अच्छा, अभी इस फॉर्मूले में एक थोड़ा सा अंतर और है, चिकन पॉक्स अर्लियर भी लिख लीजिए क्योंकि इसके बाद यूकैरियोट्स बने। तो इस तरीके से ओरिजिन ऑफ लाइफ हुई। The great Singh sir का ये फार्मूला है जो हम लोगों को पढ़ाया उन्होंने <clears throat> और उसी फार्मूले से हम लोग याद रखते हैं कि पहले कौन आया उसके बाद में कौन आया। आगे बढ़ जाइए, उनसठ के बाद सिक्सटीएथ क्वेश्चन आया, इसको देखिए। The process of evolution is, it is a continuous process, हमेशा हो रहा है, कभी भी बंद होने वाला नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी ये है कि ये कभी भी बंद होने वाला नहीं है, लेकिन evolution is non directional, directional नहीं है, नॉन डायरेक्शनल, इसका कोई डायरेक्शनल नहीं, पता नहीं किस डायरेक्शन में जाए। स्टॉकियोस्टिक ये प्रोसेस है, जो संयोग से किसी भी तरफ जा सकता है। तो इस तरीके से आप प्रोसेस ऑफ इवोल्यूशन को समझते हैं। Sixty one, the first human being, the hominid which probably did not eat meat, having cranial capacity six fifty to eight hundred. इस क्रेनियल कैपेसिटी से आपको अनुमान लगाना पड़ेगा कि ये कौन है और इनका नाम क्या था। तो याद रखना ये है होमो हैबिलिस, हैंडीमैन इनको बोलते थे, औजार इन्होंने पहली बार यूज किए थे, होमो हैबिलिस या फिर हैंडीमैन। तो इस तरीके से इन्हों इन्होंने बेटा सिक्स फिफ्टी से एट हंड्रेड की क्रेनियल कैपेसिटी थी। इकसठ के बाद क्वेश्चन आता है बासठ। इस क्वेश्चन को देखिए, Mendelism linkage was not observed due to. Mendel ने लिंकेज क्यों नहीं देखा था? क्योंकि उन्होंने हमेशा इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट देखा। यानी इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट का मतलब है उन्होंने जितने भी करेक्टर देखे उन करेक्टर के जीन या तो बेटा अलग अलग क्रोमोसोम में थे या तो फिर इतने दूर दूर थे कि उनमें क्रॉसिंग ओवर हो जा रही थी। तो याद रखना इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट उनके हिसाब से बेटर प्रोसेस था। तो बासठ का आंसर सेकंड होगा। आगे बढ़ जाइए, तिरसठ आएगा। When heterozygous tall plant self pollinated, then tall and dwarf plant are obtained. This explains is law of segregation. Heterozygous tall plant लिया आपने और इनकी सेल्फिंग कर दी, तो एक कैपिटल टी बना, एक स्मॉल टी बना, इधर से भी कैपिटल टी बना, स्मॉल टी बना। आप फ्यूज करो, capital T capital T tall, Capital T small t tall, capital T small t tall, small t small t dwarf. तो तीन टॉल एक डॉर्फ, क्योंकि ये जीन आपस में सेग्रीगेट कर रही है। Although law of segregation is also known as law of purity of gamete, अगर दोनों ऑप्शन बोथ होता तो मैं बोथ लगाता, लेकिन अगर बोथ नहीं है तो law of segregation will be the correct answer. आगे बढ़ जाइए, तिरसठ क्वेश्चन के बाद आएगा sixty fourth question, identify A B C in strand. आप शायद देख भी नहीं पा रहे होंगे कि ए बी सी क्या है, इसलिए इस डायग्राम को दोबारा समझना जरूरी है। ओके, तो मैं ये डायग्राम आपके सामने बना दूं जो आपको दिख नहीं रहा। यहां पर बेटा ये फाइव प्राइम है, ये थ्री प्राइम है, और यहां पर बेटा ये थ्री प्राइम है और ये फाइव प्राइम है। यहां सी लिखा है, यहां बी लिखा है, यहां ए लिखा है और कुछ लिखा होगा। अब इसके बाद यहां फाइव प्राइम से थ्री प्राइम बनता हुआ डीएनए दिख रहा है और यहां फाइव प्राइम से थ्री प्राइम बनता हुआ डीएनए दिख रहा है। अब ये क्वेश्चन कुछ कुछ इनकम्प्लीट सा लगता है according to according to strand, क्योंकि A is continuous strand है जबकि A parental DNA में लगा है। अगर A बेटा यहां पर होता तो मैं इसे कॉन्टिन्यूअस स्ट्रैंड मानता, यानी ये पेरेंटल स्ट्रैंड में ही ए बी सी लिखा हुआ है। तो थोड़ी मिसप्रिंटिंग होने की वजह से एक अच्छा क्वेश्चन मैं कॉमन में डाल रहा हूं, अदरवाइज इसका सही आंसर मेरे हिसाब से अगर ये सही आंसर रखा जाए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर का, तो सेकंड ऑप्शन होगा, अगर ए इस तरफ होता तो ये लीडिंग स्ट्रैंड होता, अगर बी इस तरफ होता तो ये लैगिंग स्ट्रैंड होता, और C will be the parental strand. So मैं इस क्वेश्चन को कॉमन कर रहा हूं या फिर सेकंड ऑप्शन दे रहा हूं, अदरवाइज आप परेशान मत होइए, आगे बढ़ जाइए। अगला क्वेश्चन है sixty five, find out the correct statement. Find out the correct statement. U V radiation can cause mutation in organism. Chromosomal aberration are commonly observed in cancer cell. Mutation is a phenomena which result in alteration of D N A sequence and result in the change in the genotype and the phenotype organism. देखिए पैंसठवें क्वेश्चन के सारे ऑप्शन सही हैं। यूवी रेडिएशन से म्यूटेशन हो सकता है, क्रोमोसोम म्यूटेशन कैंसर कर सकते हैं, और म्यूटेशन से जीनोटाइप और फिनोटाइप दोनों बदल सकते हैं। तो आंसर will be four, सही आंसर यही होगा। सिक्सटी फाइव के बाद आता है सिक्सटी सिक्स। मैं उतनी देर से हार्डी विनबर्ग प्रिंसिपल आपको एक्सप्लेन कर रहा था। It is P square, two P Q, Q square, it is homozygous dominant, it is homozygous recessive.
Recessive, it is heterozygous. तो P square is homozygous dominant, सही है। Q square is heterozygous dominant, नहीं, it is homozygous recessive. And two P Q is heterozygous dominant, ये भी सही, ये भी सही, सेकंड गलत है। तो कौन गलत है? Not describe correctly, इसका कौन सा आंसर होगा? तो सेकंड वाला सही से डिस्क्राइब नहीं किया गया, इसलिए fourth option will be your correct answer. Fourth option सही आंसर होगा। आगे बढ़ जाइए। ओके, ह्यूगो डी व्रीज, इन्होंने म्यूटेशन थ्योरी दी थी और इन्होंने जिस पे जिस ऑर्गेनिज्म पे काम किया था इसे बोलते हैं Oenothera lamarckiana, also known as evening primrose. Evening primrose ये एक ऑर्गेनिज्म था, इस पे इन्होंने म्यूटेशन के बारे में प्रयोग किए थे। तो डायरेक्ट क्वेश्चन है, आप लर्न कर लीजिए, आगे बढ़ जाइए। सड़सठ के बाद आता है अड़सठ, the extinct human ancestor who ate only fruit and hunted with stone weapon. ऐसा बंदा जो हथियारों में स्टोन यानी कि पत्थरों के हथियार यूज करता था और केवल फल खाता था, वो कौन है? ये लर्न करना पड़ेगा एनसीईआरटी से। It is Australopithecus, इनका नाम ऑस्ट्रेलोपिथेकस था। आगे बढ़ जाइए। होमो इरेक्टस, ये पहला बंदा जो इरेक्ट होकर बाइपीडल मूवमेंट पे अच्छे से चला, सीधे चला, उसकी क्रेनियल कैपेसिटी पूछी गई है। Who has the brain, यानी क्रेनियल कैपेसिटी उसकी पूछी गई है जो लगभग नौ सौ सीसी थी। And Homo erectus was probably, ये एक ओमनीवोरस बंदा था, ये कुछ भी खा लेता था, मीट भी खा लेता था और बेटा फ्रूट्स भी खा लेता था। तो इसका आंसर होगा नौ सौ और omnivorous. Third option will be the correct option. आगे बढ़ जाइए, अगला क्वेश्चन आएगा find the correct option. Okay, correct option देखिए जो डायग्राम दिया गया उसके अनुसार से, तो यहां पर बी दिया गया है, it is inducer, ये इंड्यूसर है जो कि बेटा लैक्टोज हो सकता है, और ये आई जीन से बनने वाला रिप्रेसर है, और इसके बाद है जेड जीन से बनने वाला बीटा गैलेक्टोसाइडेज, और फिर है पर वाई जीन से बनने वाला परमिएज, और इससे बनने वाला ट्रांसएसिटाइलेज। तो वो A B C A B X Y Z पूछना चाहते हैं। तो सबसे पहले तो ए is inducer, ए कहाँ पर इंड्यूसर है, ये रहा। बी नहीं sorry, A is repressor, A is repressor कहाँ पर है, यहाँ रहा। कई जगह पर है ए is repressor. तो आप देखिए सेवेंटी का पहला option A is repressor, B is inducer, X is beta galactosidase, Y is permease, Z is transacetylase. First option होगा करेक्ट।
सॉरी, इस तरीके से सेवेंटी का पहला आंसर सही हो गया। आगे बढ़ जाइए, सेवेंटी वन पे आइए। अगला question, which of the following is true? Operon hypothesis was proposed by Jacob and Monod, ये सही है, जैकब और मोनोड ने ओपेरॉन कॉन्सेप्ट बताया था। One gene one enzyme theory was proposed by Beadle and Tatum, ये भी सही है। Southern blotting is used in D N A fingerprinting, ये भी सही है। Uracil and thymine base remain present in D N A, नहीं, यूरेसिल आर एन ए में पाया जाता है, थाइमिन डी एन ए में पाया जाता है। तो याद रखना ये आंसर सही नहीं है। तो आंसर कौन कौन सही है? ए बी सी, यानी fourth option will be your correct answer. Seventy one का चौथा आंसर आपका एकदम सही आंसर होगा। आगे बढ़ जाइए, सेवेंटी वन के बाद आएगा एडिनोसिन के बारे में बता रहा था मैं, जहां पर ये शब्द मिल जाए यानी nitrogen base, sorry I am very much sorry, ध्यान सुनना, pentose sugar plus nitrogen base, ये अगर मिल जाए तो इसे न्यूक्लियोसाइड बोलते हैं। पेंटोज शुगर में कोई वेरिएशन नहीं है, लेकिन नाइट्रोजन बेस ए है तो बोलेंगे एडिनोसिन, जी है तो बोलेंगे ग्वानोसिन, अगर नाइट्रोजन बेस सी है तो बोलेंगे साइटिडीन, अगर वहां पर टी है तो बोलेंगे थाइमिडीन, अगर वहां यू है तो बोलेंगे यूरिडीन। अब उन्होंने एडिनोसिन बोला है तो adenosine is a nucleoside with adenine as a nitrogen base, तो it is a nucleoside, ribonucleoside. Third option seventy two का थर्ड ऑप्शन हो गया। आगे बढ़ जाइए, सेवेंटी थ्री आया, इसे ध्यान से देखिए। Which of the following pair of nitrogen base of nucleic acid is wrongly matched with the category mentioned against it? Adenine and guanine, A G purine होते हैं, सही है। एडेनिन एंड थाइमिन प्यूरिन नहीं होते, थाइमिन एंड यूरेसिल पिरिमिडीन होते हैं, यूरेसिल एंड साइटोसिन भी पिरिमिडीन होते हैं। तो सेकंड ऑप्शन करेक्ट नहीं है, तो सेवेंटी थ्री का आंसर सेकंड होगा क्योंकि उन्होंने रॉन्ग मैचिंग पूछी है, सेकंड हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आएगा सेवेंटी फोर, और इस तरीके से उन्नीस सौ सन उन्नीस सौ में बेटा डी मेंडल के काम की रीडिस्कवरी हुई, Hugo de Vries, Carl Correns and von Tschermak ने की थी। फोर्थ ऑप्शन होगा इसका सेवेंटी फोर का। अगला क्वेश्चन सेवेंटी फाइव है, Mutation arise due to change in single base pair, it is point mutation. इसे हम लोग एक बेस पेयर से होने वाले पॉइंट म्यूटेशन, जैसे कि सिकल सेल अनीमिया आपको याद होगा। सिकल सेल अनीमिया में बेटा जी ए जी की जगह पर जी यू जी हो जाता है, यानी ए की जगह यू हो जाता है, and this is known as point mutation. Seventy five के बाद आया सेवेंटी सिक्स। इसे देखिए, D N A replication requires D N A polymerase, D N A ligase, D N A polymerase and translocase, D N A polymerase and ligase. याद रखना डीएनए पॉलीमरेज और डीएनए लाइगेज दोनों ही ऑप्शन में सही होने चाहिए। Seventy six fourth option is correct option. आगे बढ़ जाइए, यही वो क्वेश्चन था जिसके बारे में मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया कि ये बेटा मीजोजोइक एरा के तीन पीरियड हैं, देखिएगा। Okay, I am sorry, these are the three period of the Mesozoic era, Triassic, Jurassic, okay, Cretaceous के बाद आप लोग ध्यान सुनिए, यहां पर आएगा टर्शियरी और उसके पहले था परमियन। तो ए में आएगा परमियन, बी में आएगा जुरासिक, सी में आएगा tertiary. A is Permian, B is Jurassic, C is C is Tertiary, third option. ये डायरेक्ट डायग्राम दिया गया है बेटा बुक में, वहां से देखिए। तो देखिए क्रिटेशियस में एक्सटिंक्ट हो रहे हैं डायनासोर, और ट्राइएसिक में वो पैदा हो रहे हैं, और जुरासिक में डायनासोर सबसे ज्यादा मात्रा में है, डोमिनेंट है। आगे बढ़ जाइए, सतहत्तर के बाद आता है अठहत्तर, और अठहत्तर क्वेश्चन में पूछा गया प्री हिस्टोरिक केव आर्ट, गुफाओं में आर्ट करना कितने साल पहले चालू हुआ, ये आपको याद रखना पड़ेगा, about eighteen thousand year ago. N C E R T से डायरेक्ट क्वेश्चन। अठहत्तर के बाद आया उन्यासी। इस क्वेश्चन को देखिए, one of the following ratio is constant in D N A of different species. This question is going to be most controversial. क्यों कंट्रोवर्शियल है, अभी मैं इस क्वेश्चन को ध्यान से दिखाता हूं। Adenine pair with thymine, guanine pair with cytosine. तो जितना एडेनिन होगा उतना ही थाइमिन होगा, जितना ग्वानिन होगा उतना ही साइटोसिन होगा। तो चारगाफ का जो पहला रूल है, it is adenine बराबर थाइमिन एंड ग्वानिन बराबर साइटोसिन। अब अगर एडेनिन और थाइमिन बराबर हैं तो ए बाई टी ये दोनों बराबर हैं तो वैल्यू वन होगी, और ग्वानिन और साइटोसिन बराबर है तो इनकी भी वैल्यू वन होगी, it is to one. ये दो रूल हो गए चारगाफ के। ओके, अब देखना, एडेनिन प्यूरिन है, थाइमिडिन पिरिमिडिन है, ग्वानिन प्यूरिन है, साइटोसिन पिरिमिडिन है। तो प्यूरिन जितने होंगे पिरिमिडिन उतने होंगे, तो टोटल प्यूरिन बराबर टोटल पिरिमिडिन, तो यानी एडेनिन प्लस ग्वानिन ये टोटल प्यूरिन हो गए बराबर साइटोसिन प्लस थाइमिन, ये रूल नंबर थर्ड हो गया। यानी जितने एडेनिन जितने ग्वानिन जित, इतना साइटोसिन थाइमिन, और इसी से A plus G upon C plus T is equals to one. Okay, अब ये चार रूल देखने के बाद यहां पर सबको लगता है ए प्लस जी बराबर C plus T equal to one, ये तो हर एवरी स्पीसीज में होगा, एवरी स्पीसीज is same. पर क्वेश्चन एवरी स्पीसीज के लिए नहीं था। Question is one of the following ratio is constant in D N A of the different species. Her species में अलग और डिफरेंट है, और वो रूल है बेटा जो जिससे पेयर करता है, जो जिससे पेयर करता है उसे प्लस में कर लो। A plus T, A T से पेयर करता है, जबकि यहां पर ए प्लस जी था, और G plus C will not equal to one but constant for particular species. Her species के लिए ये अलग है और कांस्टेंट है। प्रोकैरियोट्स के लिए ये लेस देन वन है, लेस देन वन है, और यूकैरियोट के लिए ये ग्रेटर देन वन है। अगर आपको ई कोलाई के बारे में इसकी वैल्यू पूछी जाए it is about point nine three, और ह्यूमन के बारे में बोला जाए तो it is one point five three. ज्यादातर लोगों ने इस क्वेश्चन का आंसर ये लगाया होगा A plus G upon T plus C, A plus G upon T C plus T equal to one. याद रखना ये आंसर नहीं होगा, क्योंकि ये हर एक स्पीसीज में एक ही जैसा है, कांस्टेंट नहीं है। हर एक स्पीसीज में वन है तो काहे का कांस्टेंट। तो हर स्पीसीज में अलग और कांस्टेंट होना इस आंसर की वैल्यू है A plus T upon G plus C. तो आंसर will be one, चाहे कुछ भी हो जाए इसका आंसर यही लगाना अगर डिफरेंट स्पीसीज में कांस्टेंट वैल्यू पूछा जाए। अगर सारी स्पीसीज में इसकी वैल्यू वन पूछी जाए तब ये सेकंड ऑप्शन लगाना, otherwise it is a most controversial question. आगे बढ़ जाइए, सेवेंटी नाइन के बाद आया अस्सी। अस्सी क्वेश्चन में भैया आपको देखना है मेंडल ने क्या किया था भाई, लॉज ऑफ इनहेरिटेंस दिए, सटन एंड बॉबरी ने chromosomal basis of theory, Henkin ने क्या किया था एक्स बॉडी ढूंढी, और मॉर्गन ने ड्रोसोफिला पे काम किया था। और अस्सी क्वेश्चन का आंसर होगा फर्स्ट। आगे बढ़ जाइए, अस्सी के बाद इक्यासी क्वेश्चन आएगा और ये इंडस्ट्रियल मेलानिज्म से है। दो प्रकार के बेटा आपके पास इंसेक्ट थे, एक था बिटसन कार्बोनेरिया, ये ब्लैक इंसेक्ट था, काले कलर का इंसेक्ट था, और दूसरा था बिटसन बेटुलेरिया, ये व्हाइट कलर का इंसेक्ट था। और दोनों के दोनों बेटा अलग अलग समय पर अलग अलग तरीके, जब तक जब तक इंडस्ट्री दुनिया में नहीं थी, इंग्लैंड में नहीं थी, तो याद रखना इंडस्ट्री नहीं होने की वजह से लाइकेन थे पेड़ों पर, और पेड़ों पे जो लाइकेन थे तो वो व्हाइट लाइकेन में व्हाइट वाला व्हाइट वाला छुप जाता था, तो व्हाइट वाले के नंबर बढ़ जाते थे, नेचुरल सिलेक्शन इसका होता था।
ब्लैक वाले खा लिए जाते थे। और जब इंडस्ट्री हुई तो कार्बन बटा स्मोक और सूट पैदा हुआ, जिसकी वजह से काला वाला छुपने लगा, व्हाइट वाला खाया जाने लगा। इसका मतलब नेचुरल सिलेक्शन उन्हीं का होता है जो अपने आप को अडाप्ट करते हैं अकॉर्डिंग टू एनवायरनमेंट। और डार्विन की थ्योरी इंडस्ट्रियल मेलानिज्म को सही ढंग से डिफाइन करती है, and that's why Darwinism will be the answer. इक्यासी। आगे बढ़ जाइए, अगला क्वेश्चन है भाई, ये सीक्वेंस लर्न कर लीजिए, एनसीईआरटी में दिया हुआ सीक्वेंस है। सबसे पहले ड्रायोपिथेकस, फिर रामापिथेकस, फिर Australopithecus, Homo habilis, Homo erectus, Cro-Magnon and Homo sapiens. ये सीक्वेंस है जो आपको लर्न करना है। आगे बढ़ जाइए, तिरासी, after replication D N A molecular After replication, each D N A molecule has one parental and one newly synthesized strand. This scheme is semi conservative, यानी हर स्ट्रैंड में एक पेरेंटल और एक नया स्ट्रैंड होता है। इसे हम लोग semi conservative mode of replication बोलते हैं। अगला, स्टॉप कोडॉन के उआ उग उगा, उआ उग उगा, ओकर अंबर ओपल, फिर से बोल रहा हूं, ओकर अंबर और ओपल, ये तीनों स्टॉप कोडॉन हैं, इनसे प्रोटीन सिंथेसिस रुक जाती है। पचासी क्वेश्चन आया, genetic drift is found in, genetic drift बेटा small population without mutated gene, ये नहीं है। पचासी का आंसर जो होगा बेटा स्मॉल पॉपुलेशन विद और विदाउट, हाँ विद है तो विद और विदाउट म्यूटेटेड जीन है, ये शिफ्ट कर जाते हैं। पचासी का फर्स्ट ऑप्शन होगा। हमेशा जेनेटिक ड्रिफ्ट स्मॉल पॉपुलेशन के साथ देखी जाती है। Fossil discovered in Java, Java में किस ह्यूमन के बेटा फॉसिल मिले थे? It is Homo erectus, इसे याद रखिएगा, होमो इरेक्टस, जावा मैन। आगे चलो, अगला क्वेश्चन आया, स्टडी the pedigree chart. देखिए भाई ये क्वेश्चन भी बड़ा अच्छा होता है। पेडिग्री चार्ट को देखिए, इस पेडिग्री चार्ट में आपको देख रहे हैं कि बेटा मेल टू मेल ट्रांसफर है और ज्यादातर लोग इन्वॉल्व हैं, ज्यादातर लोग इन्वॉल्व हैं। ये ऑटोसोमल डोमिनेंट डिसीज सी दिख रही है। याद रखना, मेल अपनी डिसीज को मेल को भी दे रहा है और फीमेल को भी दे रहा है। अगर ये ये अगर एक्स लिंक डिसीज होती, अगर एक्स लिंक डिसीज होती तो ये बंदा एक्स वाई होकर डिसीज होता, अगर एक्स वाई होकर के डिसीज होता और ये शादी नॉन डिसीज बंदे से करता है, यानी जिसके पास कोई दिक्कत नहीं होती, तो याद रखना एक्स और एक्स वाली ज्यादा से ज्यादा फीमेल बनती, और इस कंडीशन में अगर रिसेसिव डिसीज होती तो लड़कियां कभी डिसीज नहीं हो सकती थी। तो याद रखना ये डिसीज एक्स लिंक रिसेसिव नहीं हो सकती, और एक्स लिंक रिसेसिव नहीं हो सकती, या फिर बेटा ये इस वजह से the trait is under study could not be colour blindness, ये कलर ब्लाइंडनेस नहीं हो सकता। तो थर्ड ऑप्शन इसका सही आंसर होगा, बाकी सही बाकी गलत है। आगे बढ़ जाइए, सत्तासी में के बाद आता है अट्ठासी। Test cross is carried out, determine the genotype of F two plant. F two plant capital T capital T भी हो सकता है और कैपिटल टी स्मॉल टी भी हो सकता है, और ये दोनों के दोनों टॉल हैं। अगर दोनों टॉल हैं तो हमें मालूम नहीं कौन सा tall capital T capital T वाला है प्योर है और कौन सा tall capital T small T वाला है इम्प्योर है। तो प्योरिटी ऑफ the tallness या फिर डोमिनेंट की प्योरिटी चेक करने के लिए हम एक टेस्ट करते हैं, that is known as test cross, और वो एफ टू जनरेशन में किया जाता है। आगे बढ़ जाइए, मोनोसोमी एंड ट्राइसोमी। पहले बात तो याद रखना, हर क्रोमोसोम का पेयर होता है। जैसे हमारे पास तेईस पेयर क्रोमोसोम है तो हर क्रोमोसोम दो दो करके आपस में होते हैं। पहला क्रोमोसोम का पेयर, दूसरा, हर क्रोमोसोम का पेयर होना it is known as disomy. और ऐसे तेईस पेयर होते हैं जिन्हें हम लोग टू एन बोलते हैं। अब मान लीजिए किसी एक पेयर में एक बंदा बढ़ गया तो बाकी पेयर तो पेयर है लेकिन एक में तीन क्रोमोसोम हो गए, उसे टी एन प्लस वन बोलते हैं, इसी को बोलते हैं ट्राइसोमी। या एक कम हो गया तो बेटा बाकी सब तो एक जैसे हैं, बाकी एक में कम हो गया तो टू एन में माइनस वन हो गया, ये हो गया एक कम होना मतलब मोनोसोमी। तो monosomy two n minus one होगा और trisomy two n plus one होगा। तो two n minus one and two n plus one, eighty nine answer हो जाएगा। ये आपका नाइन्टी नाइन का आंसर होगा, two n minus one plus two n plus one. और नाइन्टीएथ क्वेश्चन में आपको पता लगाना है कौन कन्वर्जेंट इवोल्यूशन है और कौन डाइवर्जेंट इवोल्यूशन है। आईज ऑफ ऑक्टोपस और आईज ऑफ कैट, ये अलग अलग मेंबर है, एक इनवर्टिब्रेट है एक वर्टिब्रेट है, दोनों की आंखें एक जैसे देख रही हैं, तो ये तो कन्वर्जेंट है पक्का, और कन्वर्जेंट में ही दिया गया है। Bones of four limb of mammal and vertebrate, यानी बेटा अलग अलग वर्टिब्रेट के बेटा आगे के हाथ फोर लिम्ब अलग अलग तरीके से मॉडिफाई करते हैं। बर्ड्स उड़ने के लिए काम करती हैं, मैमल बेटा दौड़ने या चलने के लिए काम करते हैं, तो ये भी कन्वर्जेंट इवोल्यूशन है। सो बोथ ऑफ सॉरी ये डाइवर्जेंट इवोल्यूशन है, तो ये कन्वर्जेंट हो गया, ये डाइवर्जेंट हो गया, बाकी सब गलत है, आप चेक कर लीजिएगा। इस हिसाब से नाइन्टी क्वेश्चन का आंसर होगा first. So this was your paper and the paper number four. अगले पेपर के लिए वेट करिए, फिर से पेपर आ जाएगा। Take care, good luck, bye bye.